सुषान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पिता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभी अभी शेक कपूर जिनों ने लॉंच किया उनके साथ हाल ही में एक फिल्म की है केदार नाथ उनका कहना है कि वो समाजिक रूप से की गई अपमान और बैज़ती नहीं सेहन कर पाया तो अब मैं आपको बताऊंगी कि मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैन किया था सिस्टेमाटिक डिसमेंटलिंग कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो बलाइन आइटम आप इसने लिखते हैं किई आप जब जूठ लिखना होता है आप गो अपने ही गाने सुनता है वो सबसे बड़ा नार्सिस्स्ट है 16 December 2016 में मुंबई मीरा लिखता है कि सुशान्त एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है 22 February 2019 को मुंबई मीरा लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुशान्त ने कांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 18 October 2018 को डियने लिखता है कि सुशान्त ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीडू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी ना जाने कितने अंगिनत जूट और ये जो बुद्धी जीवी जर्नलिस्ट हैं ये जो चील कवे गिद हैं जो मूवी माफिया के पाले हुए हैं ये इसको mental, emotional, psychological, lynching को जर्नलिजम कहते हैं मेरे बारे मैं आज तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सुतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई ये जर्नलिस्ट को अपको पता है उसी राचार सीनिय जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलान किया गया कि इसकी फिल्म को बैंग किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको था तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उनपे केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद हो गाइब हो गए मेरी फिल्म रिलीज हो गाइब हो गए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियात पर खड़ा है और कभी आवाज ने उट आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में यह क्यों नहीं लिखा